दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ACCB versus BAN की जो मैच है, सीरीज का नाम है fan code E C S T ten Romania की। इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। इसकी टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा। लेकिन मैं ऑलरेडी टीम टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे आपको मैं एक एक करके एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। लेकिन दोस्तों फिर से कहूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँच कर पहुँचते रहे और आप अच्छी खासी अर्निंग करते रहे। और साथ ही साथ मेरे लास्ट कुछ वीडियो जाकर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे। चलिए टीम प्रीव्यू पर करते हैं, टीम my team पर क्लिक करते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले टीम में यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कीपिंग में काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है, कुल मिला के चार अच्छे ऑप्शन है। लेकिन मैं अभी फ़िलहाल पहले टीम में एक ही ऑप्शन के साथ जा रहा हूँ जिन्होंने सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, ए अब्बास। बाकी किसी और कीपर को अभी फ़िलहाल तो मैं इस टीम में नहीं लूँगा। बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाजों को लूँगा, जी मनन को तो लूँगा ही, इसके अलावा आई ढोंके को लो ले रहा हूँ, आर घई को ले रहा हूँ और ए आसिफ को ले रहा हूँ। देख सकते हैं चारों का परफॉर्मेंस अच्छा है। इसके अलावा मैं चलता हूँ ऑलराउंडर्स पर, तो यहाँ पे तीन ऑलराउंडर्स के साथ जाऊँगा, आई हुसैन, जे चार्ली और तीसरे जो है सेमी उल्लाह। देख सकते हैं इन तीनों का भी परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा रहा है, तो इन तीनों को भी इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में मैं यहाँ पे देख सकते हैं पी सिंह को ले रहा हूँ, ए अहमद को ले रहा हूँ और पी नीलांगा को ले रहा हूँ। काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों तीनों की तीनों, देख सकते हैं परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है, तो इन तीनों को लेना आपको काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इनकी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग पक्का कर सकते हैं। तो इसी तरह से हमें ये टीम हमारी पहली बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक करना है और देखते देख लेना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो ऑफकोर्स आप सबको पता होगा कि पहली टीम में मैं कोई रिस्क नहीं लेता, पहली टीम में मैं जनता जनार्दन के साथ जाता हूँ और बहत्तर परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने आई हुसैन को कप्तान बनाया और साथ ही साथ छियालीस परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने ए आसिफ को वाइस कैप्टन बनाया। तो मैं इन दोनों के साथ ही जाऊँगा। पहली टीम में मैं रिस्क नहीं लेता हूँ क्योंकि ये सक्सेस हो जाते और हम इनको कप्तान और वाइस कैप्टन नहीं लगाते तो हमें पछतावा हो सकता है, तो इसीलिए इस तरह से किया है। टीम प्रीव्यू करता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास कीपिंग में एक ही ऑप्शन है फिलहाल तो अभी ए अब्बास, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाजों को ले रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं।
जी मनन है मेरे पास, ए आसिफ है मेरे पास, ए आई डोइंके को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, आर घई को भी इस टीम में ले लिया है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन लिए जिन्होंने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है इस पूरी सीरीज़ में, तो इसीलिए इन चारों को ले रहा हूँ। थोड़ा ढोइंके की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन फिलहाल मैं इस टीम में उनको ज़रूर लूँगा। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो आई हुसैन को ले रहा हूँ, सेमी उल्लाह को ले रहा हूँ और जे चार्ली को इस टीम में फिर से शामिल कर लिया है मैंने। देख सकते हैं पहली टीम हमारे काफ़ी मजबूत बन रही है। गेंदबाजी की बात करें तो पी सिंह है, ए अहमद है और पी नीलांगा है। तो कुल मिला के पहली टीम हमारी काफ़ी मजबूत और ख़तरनाक बन चुकी है। ऑफकोर्स आपको इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा। उसके बाद आप स्मॉल लीग लगाए या ना लगाए कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग आपको इस टीम पर ज़रूर लगानी है, क्योंकि ग्रैंड लीग जीतने में ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है आपको और ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक भी आ जाए तो भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कप्तान और वाइस कप्तान की बात करें तो आई हुसैन और आसिफ, ये दोनों को मैंने इस टीम का कप्तान और वाइस कप्तान बनाया है। दोस्तों एक काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, फ़ायदा करा के दे सकता है। तो एक काफ़ी अच्छा बैट्समैन है। आसिफ की बात कर रहा हूँ, जो काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं और स्ट्राइक रेट भी अच्छा रख सकते हैं, तो इसीलिए इनको कप वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। और सबसे ज़्यादा पॉइंट इन दोनों ने ही दिए अभी तक इस सीरीज़ में, तो इनको कप्तान और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी ज़रूरी है, तो इसीलिए मैंने इस तरह से किया है। तो कुल मिला के पहली टीम हमारी काफ़ी अच्छी बन चुकी है। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। दूसरी टीम की बात करें तो मैं अब्बास के साथ फ़िलहाल इस टीम में नहीं जाऊंगा। इस टीम में मैं ए शकूर और एस सोहिल, इस तरह से दो विकेट कीपर को ले रहा हूँ। इनका भी परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं है और अच्छा है, इसीलिए इन दोनों को साथ में ले रहा हूँ। अगर बैटिंग की बात करें तो जी मनन तो है ही हमारे पास, इसके बाद मेरे पास एक और आरघई और ए आसिफ, इस तरह से तीन ही बल्लेबाज इस बार लूँगा मैं, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सके, अच्छी खासी अर्निंग कर सके। ऑलरेडी दो कीपर को ले चुके हैं, तो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन लेना है तो हमें एक ऑलराउंडर कम करना होगा। तो ऑलराउंडर की बात करें तो तीन ऑलराउंडर को ले रहा हूँ, आई हुसैन, एस उल्ला, एस उल्ला और सेमी उल्ला, ये दोनों अलग अलग है दोस्तों, तो यह ध्यान रखिएगा। सेमी उल्ला को भी वैसे भी इस टीम में मैंने वापस लिया ही है और इनको हर टीम में लेंगे दोस्तों, आई हुसैन और सेमी उल्ला को, क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस ज़्यादा बेस्ट रहा है अभी तक, तो इसीलिए इन दोनों को हम नहीं छोड़ सकते। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में देख सकते हैं दोस्तों, पी सिंह को ले रहा हूँ, ए अहमद को ले रहा हूँ और पी नीलांगा को ले रहा हूँ। यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शन नहीं है चेंजेस करने के, तो इसीलिए यहाँ पर तीनों जो गेंदबाज है सेम यहाँ पे मैंने ट्राई कर लिए। अगली टीम में ज़रूर कुछ ना कुछ चेंजेस करने की कोशिश करूँगा। तो कुल मिला के दूसरी टीम भी हमारी बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा और कैप्टन और वाइस कैप्टन डिसाइड करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आसिफ को मैंने पिछले टीम का वाइस कैप्टन बनाया था, इनको कप्तान, और एस सेमीउल्ला को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। फिर से टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए शुकुर और एस सोहिल, इस तरह से दो अच्छे खासे कीपर को हमने इस टीम में लिया है, जिससे कि आपको फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छे खासे अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अगर बात करें बल्लेबाजी की तो आर गई है, ए आसिफ है, जी मनन है, तीनों की तीनों बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों, और आप ज़रूर इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें तो आई हुसैन है, सेमी उल्ला है और एस उल्ला है। तो इस तरह से ये तीनों भी अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, तो इसीलिए इन तीनों को अगर साथ में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो पी सिंह है, ए अहमद है, पी निलांगा को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो देख सकते हैं दोस्तों एक अच्छी और सेफ टीम बनी है, जिससे आपको आ, कोई नुकसान तो नहीं होने वाला है। उल्टा आप ग्रैंड लीग को लगाएंगे तो ग्रैंड लीग आप जीत सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए लगाएंगे तो स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। लेकिन फिर से करूँगा, ग्रैंड लीग में ज़्यादा अच्छी अर्निंग होती है, तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ज़्यादा बेटर है इस टीम को भी। और फिर उसके बाद अगर आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, यानी दोनों लीग यहाँ पे एक इस टीम पर आप लगा सकते हैं। कुल मिला के काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुकी है। कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूँ, ए आसिफ को मैंने पिछले टीम का वाइस कैप्टन बनाया था, उनको मैं इस, इस टीम का कप्तान बनाने जा रहा हूँ। सोचिए अगर ये ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए मैंने ऐसा किया है। वही अगर बात करें सेमी उल्ला ने भी अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है। एक काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है फिर से और एक काफ़ी अच्छा बैट्समैन है। ऑलराउंडर बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है, तो बैट्समैन काफ़ी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे स्ट्राइक रेट से कर सकते हैं, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। तो इसी तरह से ये टीम मैंने बनाई है। दूसरी टीम भी हमारी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, और ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने के बाद अगर स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और सेव कर लेते हैं। और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई है। यहाँ पे फिर से मैंने कीपिंग में एक चेंज किया है, यहाँ पे ए अब्बास को वापस लिया है और शुकुर को भी इस टीम में वापस लिया है। तो कुल मिला के फिर से यहाँ पे दो अलग कीपर मैंने ले लिए। अगर आप एन साजिद को लेना चाहे तो ले सकते हैं, परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, लेकिन मैं अभी इनको नहीं लूँगा। अब्बास, ए अब्बास और ए शुकुर के साथ ही जाऊँगा। बैटिंग की बात करें तो फिर से तीन बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले हैं, जी मनन तो है ही दोस्तों, आर घई और ए आसिफ। इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया।
अगर आप इन तीनों में से किसी एक को ड्रॉप करते हैं तो आ, आर ढोइंके को भी इस टीम में शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसी तरह से रखूँगा। ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस बार दो ही ऑलराउंडर को लूँगा मैं, आई आई हुसैन और सेमी उल्ला। इन दोनों को मैं पहले ही बता चुका हूँ, किसी भी टीम में नहीं छोड़ूंगा। आप ट्राई करना चाहे तो एम इरफान को भी कहीं ना कहीं ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इन दोनों के साथ ही जाने वाला हूँ। इस टीम में दोनों ही ऑलराउंडर रखने वाला हूँ। अगर गेंदबाजी की बात करें तो इस बार चार गेंदबाजों को लूँगा मैं। एस सिंह को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, उनको लूँगा। पी सिंह को भी ऑफकोर्स रखूँगा। उसके बाद एस अहमद, ए अहमद को भी ऑफकोर्स रखूँगा और पी नीलांगा को भी इस टीम में लिया है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाज है। इसके अलावा कोई और ऑप्शन यहाँ पे है नहीं हमारे पास। देख सकते हैं चारों बेस्ट गेंदबाज है और चारों को हमने इस टीम में शामिल कर लिया है, जिससे काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कप्तान यहाँ पे दोनों कप्तान और वाइस कैप्टन गेंदबाजों को बनाया, ए अहमद और पी नीलांगा को कप्तान और वाइस कैप्टन बना है। चलिए दोस्तों फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं फिर से यहाँ पर दो कीपर के साथ जा रहा हूँ मैं, ए अब्बास और ए शुकूर। इन दोनों के साथ ही जाऊँगा मैं, क्योंकि दोनों काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं और साथ ही साथ कीपिंग भी कर सकते हैं। गेंदबाजी की माफ़ कीजिएगा और बल्लेबाजी की बात करें तो जी मनन है, ए आसिफ है और आर घई है। तो यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस नहीं है, लेकिन ऑलराउंडर में मैंने दो ही ऑलराउंडर को लिया है इस बार, जैसे कि आप देख पा रहे हैं आई हुसैन और सेमीउल्ला। इस तरह से दो ही ऑलराउंडर लिए हैं मैंने, क्योंकि इन दो का दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहा है। इन दोनों को छोड़ना थोड़ा मुश्किल है, आ, मतलब काफ़ी नुकसान हो सकता है इन दोनों में से किसी एक को भी छोड़ देंगे तो। गेंदबाजी में ऑफकोर्स मैंने इसका फ़ायदा उठाया अभी तक जो भी सिलेक्ट किए, तो चार ऑप्शन यहाँ पे मैंने गेंदबाजी में लिए हैं। एस सिंह को भी इस टीम में ले लिया है, पिछले दोनों टीमों में इनको नहीं ले पाया था। इसके बाद पी सिंह, ए अहमद और पी नीलांगा तो हमारे पास है ही। काफ़ी ज़बरदस्त और हटके टीम बनी है दोस्तों। ऑफकोर्स आपको इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने के बाद ही स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छी और ख़तरनाक टीम है और सबसे बेस्ट टीम लग रही है ग्रैंड लीग के लिए। ये ग्रैंड लीग आपको जिता भी सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा सकती है, इसीलिए इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने की सलाह दूंगा। क्यों, उसका सबसे बड़ा रीज़न एक और है दोस्तों, यहाँ पे कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने यहाँ पे थोड़े रिस्की कप्तान और वाइस कैप्टन सिलेक्ट किए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए अहमद और पी नीलांगा। हालांकि परफॉर्मेंस की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस दोनों का काफ़ी ज़बरदस्त रहा है, काफ़ी बढ़िया रहा है, अच्छी गेंदबाजी करते हैं और अच्छी विकेटें भी इनको मिलती है, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जाएंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। दोस्तों इनको काफ़ी कम लोगों ने कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन अगर आप बनाते हैं और ये अगर अच्छे से सक्सेस हो जाते तो आज आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। इसीलिए इस तरह से मैंने थोड़ा हटके सोचा है दोस्तों, और थोड़ा हटके सोचने के बाद ही इस डिसीजन पर पहुंचा हूँ कि इन दोनों को कप्तान और वाइस कप्तान बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, और ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन भी ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं ये भी मैं आपको बता सकता हूँ। और साथ ही साथ कुछ अपडेट रहती है मैच की तो उसके भी बारे में मैं आपको बता सकता हूँ कि क्या अपडेट है और क्या नहीं। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।